देश में दूसरे चरण के 13 राज्यों की कुल 89 सीटों पर मतदान जारी है। इस बीच भोपाल पहुंचे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी होने के बाद लोगों का रुझान बीजेपी के प्रति और बढ़ गया है, क्योंकि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में तुष्टिकरण की अपनी पुरानी आदत दोहराई है। अमित शाह ने कहा कि वो राहुल गांधी से पूछना चाहते हैं कि क्या अब ये देश शरिया के हिसाब से काम करेगा। आइए सुनते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा।
देश भर में पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में सब दिशाओं में प्रचार कर कर फिर से एक बार आज भोपाल आया हूं। देश भर में मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए बहुत बड़ा उत्साह है और हर जगह पे वो प्रदर्शित हो रहा है। कांग्रेस के घोषणा पत्र आने के बाद भारतीय जनता पार्टी के प्रति लोगों का रुझान और बढ़ा है, क्योंकि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में एपीसमेंट की उनकी पुरानी आदत को फिर से एक बार रिपीट किया है। कांग्रेस के घोषणा पत्र में पर्सनल लॉ को हम आगे बढ़ाएंगे, ये बात की है। मैं राहुल गांधी जी को पूछना चाहता हूं, पर्सनल लॉ को आप आगे बढ़ाएंगे तो क्या ये देश अब शरिया के आधार पर चलेगा? किस प्रकार का पंथ निरपेक्ष संविधान आप इस देश में चाहते हैं? हमारा संविधान पंथ निरपेक्ष है, देश के कानून धर्म के आधार पर नहीं बन सकते। भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में स्पष्टता के साथ कहा है, हम यूनिफॉर्म सिविल कोड को लाएंगे, सभी पंथ मजहब के लोगों के लिए एक ही कानून होगा। हमने ट्रिपल तलाक समाप्त किया है, यूसीसी की शुरुआत की है, उसको हम आगे बढ़ाएंगे। राहुल गांधी जी पर्सनल लॉ की बात करते हैं, वो देश को खंड खंड तोड़ने की बात है और शरिया के आधार पर क्या ये देश चलेगा? किसी एक धर्म के कानून के आधार पर ये देश नहीं चल सकता, ये देश में पर्सनल लॉ नहीं चल सकते। ये भारतीय जनता पार्टी का फर्म बिलीफ है। मोदी जी ने जो गरीब कल्याण के काम किए हैं उसके कारण गरीबों में मतदान का बहुत उत्साह है। दलित, आदिवासी, पिछड़ा समाज और गांव के गरीब, सभी वर्ग के गरीब बहुत उत्साह के साथ मोदी जी के लिए वोटिंग कर रहे हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि हम तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में एक तारीख के बाद नरेंद्र मोदी को देखेंगे। ये सब भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और करोड़ों देशवासियों की भावना।
दरअसल कांग्रेस के घोषणा पत्र को लेकर बीजेपी लगातार हमलावर है। आए दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कहते हैं कि कांग्रेस के घोषणा पत्र में मुस्लिम लीग की छाप दिखती है, ये लोग आपकी संपत्ति मुस्लिमों को बांट देंगे। वहीं अब गृह मंत्री अमित शाह ने कांग्रेस के घोषणा पत्र में पर्सनल लॉ बोर्ड को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है। Bureau report, India Public Khabar. फिलहाल इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।